उम्शान्ति आज परमात्म का बहुत सुन्दर ब्लेसिंग है सिदा सर्व प्राप्तियों से बरपूर रहने वाले हर्शित मुख़, हर्शित चित्त भवा जबी भी देवताओं की किसी मुर्ति का चयन करते हैं तो देखते हैं उस मुर्ति का चहरा सिदा हर्शित मुख़, हर्शित मुख़ ये प्रतीक है सर्व प्राप्तियों का, जिने सर्व प्राप्तियां होती हैं उनका चहरा हर्शित मुख रहता है लेकिन अगर कोई प्राप्ति उपर नीचे भी होती है लेकिन अगर हम अपने चित को हरशित रखे उसे भी स्विकार करे तो आटोमाटिक हमारा चहरा हरशित मुक रहेगा ध्यान में रखना बाहर की प्राप्तियां कम जादा हो सकती है उपर नीचे हो सकती है में नहीं है लेकिन अगर अंदर की स्थिति है मैं आत्मा सर्व प्राप्तियों से भरपूर हूं मैं सर्व प्राप्तियों से संपर्ण आत्मा हूं अगर हम यह संकल्प अपने आपको देते हैं तो और आटोमेटिक वो भरपूरता हमारे वाइबरेशन में आती है हमारा चित हरशित रहता है जिसका चित हरशित होगा उसका मुख हरशित होगा और ऐसी हरशित मुख आत्मा अपने चारों और की वैतावरन को बहुत सुन्दर बनाती है आपका हरशित चहरा दूसरों के चहरे की रोशनी को बढ़ा देता है और इसलिए सदा अपने चित को अर्शित रखना और साथ साथ चेहरे को भी हैपी टेए को बढ़ा ।